Shahrukh सर की मूवी Jawan Box office पर रुकने का नाम नहीं ले रही है। इस मूवी का आज Box office पर पैंतीसवां दिन है, उसके बावजूद ये मूवी Box office पर डिसेंट कमाई करती हुई नजर आ रही है। और वही दोनों मूवी का है आज Box office पर सातवां दिन। और गाइस इस मूवी का कलेक्शन एक के बाद एक ड्रॉप होता चला जा रहा है। और वहीं स्कंदा मूवी भी अभी Box office पर टिकी हुई है, जबकि इस मूवी का भी है आज Box office पर फोर्टीन्थ डे। और guys Leo movie box office पर रिलीज होने जा रही है उन्नीस अक्टूबर को। और इस मूवी की जो एडवांस बुकिंग है वो ओवरसीज मार्केट में धूम मचा रही है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Box office Score में। और गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दोनों जवान और स्कंदा मूवी की Box office रिपोर्ट, तो वहीं लियो मूवी की एडवांस बुकिंग की रिपोर्ट। और वहीं गाइस अगर बात कर ले सनी देओल के बेटे Rajveer deol की मूवी दोनों की, तो गाइस ये movie Hindi language romantic drama movie है। तो वहीं इस मूवी में Rajveer deol के साथ पलोमा ढिल्लन नजर आई थी। गाइस मूवी का बजट आठ करोड़ रुपए है, बट इस मूवी ने रिलीज से पहले ही आठ लाख अस्सी लाख रुपए की रिकवरी कर ली थी और ये मूवी रिलीज से पहले ही अस्सी लाख रुपए के प्रॉफिट में थी। बट इस मूवी का नेगेटिव पॉइंट ये रहा कि इस मूवी को काफी ज्यादा कम स्क्रीन पर रिलीज किया गया और कम स्क्रीन होने की वजह से इस मूवी का जो कलेक्शन है वो भी काफी ज्यादा कम रहा है। तो अगर बात करें इस मूवी के Box office collection की, तो गाइज इस मूवी ने अपने चार दिनों में कलेक्शन किया दो करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का। तो वहीं अपने पांचवें दिन कमाए बाईस लाख रुपए और अपने छठवें दिन कमा लिए हैं बीस लाख रुपए। और अगर बात करें आज यानी कि इसकी सातवें दिन का कलेक्शन का, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से कम है और ये मूवी लगभग पंद्रह लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का सात दिनों का कलेक्शन आ रहा है तीन करोड़ चौतीस लाख रुपए। तो गाइज दोनों मूवी Box office पर हिट का टेक नहीं ले पाएगी। और वहीं अगर बात कर ले तेलुगु लैंग्वेज मूवी स्कंदा की, तो गाइज इस मूवी में Ram pothineni के साथ श्रीलीला और साई मांजरेकर नजर आई थी। और गाइज ये मूवी एक्शन ड्रामा मूवी थी। मूवी को डायरेक्ट किया था बोयापति श्रीनू ने। तो वहीं मूवी का बजट सत्तर करोड़ रुपए था। बाकी इस मूवी ने रिलीज होने से पहले ही अंठानवे करोड़ रुपए की रिकवरी कर ली थी, जिसकी वजह से ये मूवी काफी ज्यादा प्रॉफिट में थी और इस मूवी ने ज्यादा कमाई करने के बावजूद पहले ही हिट का टेक ले लिया था। तो गाइज इस मूवी ने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड कमाए थे अठारह करोड़ बीस लाख रुपए। तो वहीं अपने बारह दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है अड़सठ करोड़ बीस लाख रुपए का। तो वहीं अपने तेरहवें दिन कमाए हैं लगभग एक करोड़ दस लाख रुपए। और अगर बात करें आज यानी कि इसके फोर्टीन डे के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से थोड़ी सी कम है और ये मूवी लगभग एक करोड़ रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का चौदह दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन आ रहा है सत्तर करोड़ तीस लाख रुपए।
और गाइज स्कंदा मूवी हो गई है Box office पर हिट। और वहीं अगर बात कर लें शाहरुख सर की मूवी जवान की, तो गाइज आज है इस मूवी का Box office पर पैंतीसवां दिन और ये मूवी अब भी Box office पर रुकने का नाम नहीं ले रही है, क्योंकि इस मूवी का जो कलेक्शन है वो तो काफी ज्यादा आ ही चुका है, बट ये मूवी डे वाइज डेज अभी भी Box office पर टिकी हुई है और अच्छी कमाई करती चली जा रही है। गाइज इस मूवी में शाहरुख सर के साथ नयनतारा और विजय सेतुपति नजर आए थे, तो वहीं मूवी बनकर तैयार हुई थी एटली कुमार के डायरेक्शन में। गाइज मूवी का बजट काफी ज्यादा था, बट ज्यादा बजट होने के बावजूद इस मूवी ने अपने तीन दिनों में ही हिट का टैग ले लिया था। तो अगर बात करें Box office collection की, तो इस मूवी ने अपने चौंतीस दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन कर लिया है छह सौ अट्ठाईस करोड़ तीस लाख रुपए का। तो वहीं अगर बात करें आज यानी कि इसके पैंतीसवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी ओके ओके बनी हुई है और ये मूवी लगभग अस्सी लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का पैंतीस दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन आ रहा है छह सौ उनतीस करोड़ दस लाख रुपए। तो वहीं इंडियन ग्रॉस कलेक्शन आ रहा है सात सौ अड़तालीस करोड़ रुपए और ओवरसीज मार्केट में इस मूवी ने अब तक कलेक्शन किया है तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का। तो इस मूवी का पैंतीस दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन आ रहा है ग्यारह सौ पच्चीस करोड़ रुपए। और गाइस जवान मूवी हो गई है Box office पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर। तो गाइस अगर बात करें Thalapathy vijay सर की मूवी लियो की, तो गाइस ये movie Tamil language action thriller movie है और ये मूवी रिलीज होने जा रही है उन्नीस अक्टूबर को। गाइज इस मूवी की जो एडवांस बुकिंग है वो ओवरसीज मार्केट में काफी ढल्ले से चल रही है। बाकी इंडिया में इस मूवी की एडवांस बुकिंग केवल केरला में ही हो रही है। तो अगर बात करें बाकी डिटेल्स की, तो गाइज मूवी बनकर तैयार हुई है लोकेश कांगाराज के डायरेक्शन में और वहीं इस मूवी का एस्टिमेट बजट बताया जा रहा है ढाई सौ से तीन सौ करोड़ रुपए। तो गाइज इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए भी काफी तगड़ी कमाई करनी होगी, पर जिस तरह से इस मूवी की एडवांस बुकिंग हो रही है वो देखकर कह सकते हैं कि ये मूवी अपने पहले दिन बम्पर ओपनिंग लेने वाली है और साथ ही में अपने फर्स्ट वीकेंड पर ही हिट का टेक भी ले जाएगी। तो गाइज इस मूवी ने ओवरसीज मार्केट में 2.4 मिलियन डॉलर्स की बुकिंग की है, यानी कि इंडियन रुपीस में इस मूवी ने ओवरसीज मार्केट में 20 करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग कर ली है। और वहीं केरला फैन शो है जो है वहां पर बुकिंग हो चुकी है दो करोड़ पंचानवे लाख रुपए की। तो गाइज इस मूवी ने अब तक वर्ल्ड वाइड बुकिंग कर ली है बाईस करोड़ पंचानवे लाख रुपए की। तो गाइज ये थी जवान, स्कंदा और दोनों मूवी की Box office रिपोर्ट और साथ ही में लियो मूवी की एडवांस बुकिंग रिपोर्ट। तो गाइज अगर आप लियो मूवी को लेकर एक्साइटेड है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मिलती रहेगी इस चैनल पे हर मूवी की Box office रिपोर्ट। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।